नमस्कार, मुंबई मेट्रो में स्वागत है आप सभी का। खबरों में मैं हूं आपके साथ रोहित पुनेठा। बुल्ढाना में आज बड़ा मूक मराठा मोर्चा निकला। इस मोर्चे में लाखों की संख्या में मराठा समाज के लोग शामिल हुए। आरक्षण और अहमदनगर रेप मर्डर केस में दोषियों को सजा दिलाने की मांग को लेकर निकाले जा रहे इन मराठा मोर्चों ने राजनीतिक दलों की नींद उड़ाकर रख दी है। कहीं यह किसी आने वाले तूफान का आगाज तो नहीं है।
महाराष्ट्र के 15 शहरों में क्रांति का झंडा फहराने के बाद बुल्ढाना में आज मराठा समाज का मूक क्रांति मोर्चा उमड़ा। हर शहर की तरह यहाँ भी जन सैलाब लाखों में था। बुल्ढाना जिले के हर गांव और कस्बे से मराठा समाज के लोग इसमें शामिल हुए, जिनमें महिलाओं की तादाद अच्छी खासी थी। पिछले एक महीने से महाराष्ट्र का सबसे बड़ा और राजनीतिक रूप से दमदार मराठा समाज सड़कों पर है। इसी महीने नांदेड़, जालना, अकोला और नवी मुंबई में ऐसे ही बड़े मूक मोर्चे निकल चुके हैं। ये आंदोलन अहमदनगर में मराठा लड़की के गैंगरेप और मर्डर मामले में न्याय की मांग को लेकर शुरू हुआ था। धीरे धीरे जिसमें पीड़ित लड़की मराठा थी और आरोपी दलित। पर अब इस आंदोलन में धीरे धीरे मराठा आरक्षण की मांग जोर शोर से उठने लगी है। इनकी एक और मांग है एट्रोसिटीज कानून को खत्म करने की। इन मोर्चों में ना कोई भाषणबाजी होती है, ना कोई नारेबाजी। फिर भी इनके असर का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि खुद सीएम ने इनकी आरक्षण की मांग पूरी करने की प्रतिबद्धता दिखाई। महाराष्ट्र में 32% मराठा हैं। ये एक प्रभावशाली समुदाय माना जाता है, जिनका राज्य की राजनीति, शिक्षा संस्थानों और कोऑपरेटिव सेक्टर पर नियंत्रण है। इन मूक मोर्चों की सबसे बड़ी खासियत है कि इनका नेतृत्व तो कोई नेता नहीं करता, ना ही कोई राजनीतिक दल इनके पीछे खड़ा है। जल्द ही मुंबई में भी एक मराठा मोर्चा निकाला जाएगा, जिसमें 25 लाख मराठाओं के शामिल होने की बात कही जा रही है। बुल्ढाना से जका खान के साथ aajtak ब्यूरो।